हेलो, नमस्कार, मैं अभिनय आप सबका abhinay maths पे वेलकम करता हूं। स्वागत है आपका, आप सभी का। हम लेकर आए आपके लिए एक प्यारी सी क्यूट सी थ्योरम। बहुत बच्चों को आती होगी, बहुतों को नहीं आती होगी। ये कॉन्सेप्ट ऑफ द डे है जिसको हमने समझाया है एक क्वेश्चन ऑफ द डे के थ्रू। तो समझने की पूरी कोशिश करेंगे। पहले सवाल देख लेंगे कि सवाल क्या कह रहा है, हो पा रहा है नहीं हो पा रहा है, देख के कुछ याद आ रहा है नहीं आ रहा है। देखिए वीडियो को रोक के। और मैं ये कह रहा था कि अभी मैं एक क्लास हो चुकी है टीएचडी की और दूसरी क्लास शुरू होने वाली है अभी पाँच बजे से। तो आप देखेंगे पाँच बजे से टीएचडी का Level 2 क्लास है। अगर आप सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं, सीपीओ की या किसी भी एग्जाम की कर रहे हैं, तो टीएचडी बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है। इसलिए मैंने आज चार घंटे की free special class on Unacademy रखा था। एक दो से चार हो चुकी है, वो भी देख लेंगे लिंक डिस्क्रिप्शन में। और अभी जो होने वाली है उसमें आप लाइव मिलेंगे मुझे। आप अपना कोई भी डाउट पूछ सकते हैं, क्वेश्चन भेज सकते हैं, कुछ भी चैट कर सकते हैं, कुछ भी बात कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए बड़े प्यार से एक सवाल मैं लेकर आया हूं आप सबके लिए। आपने कभी जीवन में cevian theorem का नाम सुना है? cevian theorem. पहले तो सिवियन क्या होती है? सिवियन सबसे पहले जानना जरूरी है। सिवियन, सिवियंस क्या होती है? आपने मीडियन सुना होगा, सिवियन सुना ही होगा, नहीं सुना है तो समझ लो। एक त्रिभुज के अंदर तीन रेखाएं जो एक ही बिंदु पर काटती हैं, एक त्रिभुज के अंदर की तीन रेखाएं अगर एक ही बिंदु पर काटती हैं तो उन्हें हम सिवियंस कहते हैं। A B C D E F, ये एक ही बिंदु पर काटती हैं, इसीलिए इन्हें सिवियंस कहते हैं। यानी बच्चा कहेगा सर ये मीडियंस भी हो सकते हैं, हाँ सिवियंस मीडियन भी हो सकती हैं। बच्चा कहेगा एंगल बाइसेक्टर, हाँ सिवियंस एंगल बाइसेक्टर भी हो सकती है। यानी सिवियंस मीडियन भी सिवियंस है, एंगल बाइसेक्टर भी सिवियंस है, और एल्टीट्यूड जो ऑर्थो सेंटर बनाती है वो भी सिवियंस है। यानी सिवियंस हमने एक जर्नल या कॉमन नाम दे दिया कि जो भी तीन रेखाएं त्रिभुज के अंदर एक कॉमन बिंदु पे कट करती हैं उसे हम सिवियंस कहते हैं। और ये यहाँ पे स्टेबल है, तो मास पॉइंट ज्योमेट्री का प्रयोग करके, अब देखिए यहाँ पे मास पॉइंट ज्योमेट्री में नहीं पढ़ाऊंगा पूरी, बस मैं बताऊंगा थ्योरम क्या है। हम मास पॉइंट ज्योमेट्री का प्रयोग करके क्या निकाल देते हैं, ए से शुरू करेंगे तो ए एफ और एफ बी का अनुपात। अब ये कहां पे खत्म हो रहा है, बी पे, तो बी से फिर शुरू करेंगे बी डी और डी सी का अनुपात कहां पे खत्म हो रहा है, सी पे, तो सी से फिर शुरू करेंगे सी ई और ई ए का अनुपात बराबर एक होता है। ये चीज आपको याद रखनी है, this is called cevian theorem. ये क्या कहलाती है, cevian theorem कहलाती है। अब जो पीछे वाला सवाल था वो क्या हो जाएगा, वो लल्लू हो जाएगा, उसे हम एक लाइन में कर देंगे। कैसे, देखते रहो।
अब देखिए ए एफ कितनी है? चार। एफ बी कितना है? पूछा है एक्स। बी डी जलाइले कितना है? तीन। डी सी दो, ई सी दो, ए ई छह, यही बस। तो अब हम क्या करेंगे दोस्तों, इसको हम लिखेंगे, देखो हम कहेंगे चार बटे एक्स कहाँ पे खत्म हो रहा है? तीन बटे दो कहाँ पे खत्म हो रहा है? दो बटे छह बराबर एक। दो से दो कट गया, चार तिया बारह और छह दूनी बारह, एक्स कितना आ गया? दो। ये cevian theorem थी। तो बस मैंने इसलिए बता दिया आपको, इस तरीके की थ्योरम दिमाग में रहे। सीओडी QOD का मतलब ये कि जो चीज आपके सबकॉन्शियस माइंड में चली गई है उसको वापस कॉन्शियस माइंड में लेकर आना, यही हमारा ध्येय है। तो इस तरीके से हम मिलते रहेंगे और आपको पढ़ाते रहेंगे। आज की क्लासेस का शेड्यूल बता देता हूं। अभी पांच बजे Special class TSD की फ्री क्लास है और रात को कंप्लीट algebra के टॉप 60 सवाल लेकर आ रहा हूं मैं Unacademy live SSC YouTube channel पे लाइव रात को नौ बजे। तब तक के लिए विदा लेता हूं, बाय, टेक केयर, धन्यवाद, thank you very much, bye bye दोस्तों, नमस्कार।